तो आज सद्धन प्रविश का भाग तेक में पाठ पांच खंडवा का पांच भारत बाहु बली इस पाठ को आज अपन पढ़ेंगे तो जैसे कि अपन लोग ने पिछले पाठ में जो दूसरा पाठ था तीसरा भगवान रिसब्देव रिसबनात अधिनाथ भगवान का कि आधिनाथ जबकुमार जबदेव के एक पुत्र और दो पुत्रियां थी तो किसकी को कौन कौन से पुत्र पुत्रियां थी नंदा नंदा मतलव यशाश्वती है ना स्वपुत्र और एक पुत्री भरत आधी स्वपुत्र और ब्राम्मी अब यहां पर पाठ पांच में भरत और बाहुवली उनके 101 पुत्रों में से यह दो पुत्र जो है यह इनकी कथा विशेश रूप से प्रिचलित है प्रिसिद्ध है सुनी जाती है बताई जाती है इसलिए भरत बाहुवली का यह पाठ अलग से रखा गया है तो चलिए सुरू करते हैं राजा आदिनाथ के भरत और बाहुवली सहत 101 पुत्र और ब्राम्मी एवं सुन्दरी दो पुत्रियां थी इन दोनों पुत्रियों ने आरिकापत को धारन किया था राजा आदिनाथ ने दीक्षा से पूर्व भरत को अयुद्ध्या का एवं बाहुवली को पुधनबुर का राजा बनाया था ठीक तो भरत को कहां का राजा अयुद्ध्या का और बाहुवली को पुधनबुर का एक दिन भरत चक्रवरती छे खंड की दिगवजय कर लोट रहे थे, तभी उनका चक्रत्न अयुध्या के बाहर ही रुक गया, मंत्रियों ने कारण बताते हुए कहा कि आपके भाई आपके अधीन नहीं हैं, मतलब सारी दुनिया को तो आप अधीन कराए हैं, लेकिन अभी भाई आपके अधीन नहीं हैं, उन्होंने आपकी अधीन तस्विकार नहीं किये, तत्पस्चाद भरत चक्रवरती ने अपने सभी भाईयों के पास दूत भेज दिये, संदेशा ले करके, ऐसे ही हर जेकर किया करते थे वो, बुद्धिक विजय करने के लिए जब जाते हैं कईके चक्रवरती तो कईक यंध्ध होता नहीं है, वह अपनी सहना लेकर के जाते जरुर है, लेकि कहीं किसी राजा के साथ, युद्ध नहीं होता कभी, क्योंकि जैसे ही वो संदेशा पहुचाते हैं, किसी भी राजा के सामने, वो तुरंत उनके साम अमराज्य में संभल तो होना सुईकार कर लेता है, उनकी अधीनता सुईकार कर लेता है। इसलिए वो दिख बजय करते हुए चलते जाते हैं कोई उनके सामने यह नहीं कहता कि हम तुमसे लडेंगे। क्योंकि ये इसलिए मता रहे है। की बार ऐसा पूछा जाता है आप प्रश्णा आता है कि भरत चक्रवर्त सम्य प्र वर भी चख्रवर्ति में सम इक दिश्टी स्द्ण करने के लिए जात होंगे तो कि तो युद्ध होता ही नहीं है और एक भी व्यक्ति की मौत भी नहीं होती है और पूरा जीत लेते हैं ऐसा होता है तो तक्रवर्ती नहीं अब यहां से तो वह निकले ही थे स्टार्टिंग में तो पूरा छैखंड जीत के जब लोटके आए तो अपने घरवालों से उन्हें थोड़ी पता था कि इनको भी थंदेशा भीजना पड़ेगा अपने जो सो भाई थे तो बांक ही सब को थंदेशा अधिन कर लिया लेकिन जब बापस अधिया में आने लगी तो रुक गया चक्रतन फिर पता चला कि दिया यह भी तो राजा है अलग-अलग तो इनको भी अपनको अधिन करना पड़ेगा तो फिर उन्होंने दूत बेजे तो सभी नियानवे भाईयों ने भगवान सब अधिन कर ली अब बात यह है कि या तो इनके अधिन हो जाओ तो अब उन्होंने अधिनता सुईकार नहीं की उन्हें कि हम आपके अधिनता नहीं होंगे जब संसार ऐसा ही है तो फिर हम इसको छोड़ी के चले जा रहे है जिए पकड़ों पना राज हम जा रहे तो जी के पास समुषरण में जा करके और उन्होंने दिख्छा ले ली फिर कोन बचे भाववली लेकिन भाववली भगवान भाववली जी ने उनकी अधिन आधिनता सुईकार नहीं की तब दोनों तरफ से युद्ध की घोशना हो गई अब युद्ध यही उसी कंडिशन में होगा जब सामने वाला हार ना माने तो अब इन्होंने हर नहीं माने तो यह दोना था अब उसी में मंत्रियों ने सोचा कि ये दोनों तो चरम शरीरी मतलब भाव मुखशे जाने वाले लेकिन चरम सरीरी का मतलब क्या होता है चरम सरीरी सब्दकार्थ होता है चरम मतलब होता है अन्तिम चरम मतलब अंतिम लाश्ट और सरीर मतलब सरीर तो अंतिम सरीर और सरीरी मतलब बाले अंतिम सरीर बाले यह उनका दुनिया का शंसार का अंतिम सरीर है इसके बाद अपना कोई सरीर नहीं मिलेगा मतलब मुक्षिल जाएंगे तो क्यों मिलेगा सरीर इसलिए चरम सरीरी कहा जा क्यूंकि पे पहले हम जुम कम जम झाना कर दिया हो दो के लिए टान रीरी वाले हैं लुब्स कि इस्लिए हमने बताया कि यह पे हो धर आपशलन मतलब अंतिम नहीं कि छेमड़ा सुट्ढ़ Τो तो अंदिम शरीर वाले हैं, इसके बाद मोक्षिगामी है, तो जो मोक्षिगामी जीव होते हैं, उनका गात नहीं होता, उनकी अकाल मिर्ट्यू नहीं होती, अब ये लड़ेंगे भी, तो ये तो मरेंगे नहीं, बागी सेना मरे जाएगी, है ना, तो इसलिए मंत्रियों न स कि इने तो कुछ नहीं बेगड़ेगा, ब्यरती सेना का नात हो जाएगा, अब तो हमेसे ही रहता है, अभी जो मंत्री बनते हैं, मंत्री नहीं, अब चूकी नेता मंत्री बनते हैं, इसलिए उनमें बले दमाग ना हो, लेकिन जो उनमें बले नहीं हो, क्योंकि वो कोई भी लेकिन जो उनके सेकेटरी होते हैं, वो अनुभवी, ज्यानी, पूरे चीज, इसलिए वो आईएस अफिसर जो होते हैं, वो एक्च्वल में असलिह मंत्री होते हैं, वो जैसा कहते हैं, मैसा करना होता है उसे साबते, लेकिन उस समय जो होते थे, उस समय से नहीं होते थे, पूरा ज्यान नौलेज अनुबव उसी के पास होना चाहिए, वो किसी से पूछ के काम नहीं करता था हब भी थे, तफ्फार का है, होते ही थे, नहीं भी उते है, राजा के एख्षा है YA थेटोड की जाते है, स्फश्च है यूज्य के तो जली है, यूज्य के एख़्दी तो जली को इता हैंनि उसको जच्श को इख्षाना देंगे, हे पहले उसों कौने ने ह будет the simple कि यह मेरा है वह अपना मान के चलता था वह अपना मन के चलता था गाम क्राता था आधा भैंगा पर्वारण वह की पराभण नहीरा पडिесси भ define की हजा तूतेना आई शबहना को लगाना तो यह होताथा Council अब यह होता है, कऱ बिए इस Virus से कि अवर फाय प domestic namely Dr 55 जनोी करें, बना फा कर दो 늦ेक Sig Canadian कुल पना है?, चैहिसे हर चीछ के अपने फायदे हर चीछ के अपने नुक्सान, उस समय राजाए अठ्छा होता था तो प्रजा मोज में रहती थी राज अगडवड हो गया तो नुक्सान दायक होता था यह गाटा उस समय होता था तो इस प्रकार से भरत बाववल की बूज बीच में मंत्रियों ने कहा कि आप तुम आपस में लड़ो और जो जीतेगा वो सिकंदर हो जाएगा तो इनके बीच बड़ी ही मतलाा के लिए इस के लिए इसनलों के अधा में होता इसे के पहले हम गाएं एक लाग कर दोदर्ज शुनी होता है कि थी तु सźवCall लोग यह जो कि पकंट गया कि देखो ऑन है अपनादे फ चोटे में इह जा बचत्रियुझां गया जल युद्धु होाज जली ju जो पीछे सब खेल चुके थे लोग तो ये वाले युद्धिन के भीच हुए दोनों में बाववली जीत जाते थे एनकी हाईड ऌची थी अब जिसकी अँखों के साथ है इसको उनके बाव हुआ पराववली जी शुका करके और यह मारते तो उनों के मूट, हाँ, उचाही का फाइदा उठाते थे वावलियों, इसलिए यह हार जाते थे, और फिर अंते में मल्युद्ध हुआ, तो मल्युद्ध में भी उचाही थी, ताकत थी, तो ठा उठागे, भेगदेते होंगे, भाहर दो, तीनों में हार गए, हम बाला गैने तो क्या हुआ अब परेश ऑन भरत वाव अली कि बरित के सरी क्यों चाहिए पांस्तो जनोस प्रमान भाव उली के सरी की हूचाहिए ौड़ित इनोस फ्रवान अता भरत ढूर्ष्टित जला थार गए इस प्रामल अल्य प्रत्भाव अल्ट consig तीनों युद्ध में हारने से प्रोधित होकर भरत में बिना बचा रहे ही खिसिया करके और क्या कर दिया चक्र चला दिया लेकिन चरम सरीरी का कुछ बिगरता नहीं है इसलिए वह चक्रतन भी अपने गोत्रज बंदूओं का घात नहीं करता अपने गोत्रज मतलब सगे जो भाई वहन होते इसलिए चक्र बाववली कामदेव की पिदक्ष्णा दे करके लोट गया भरत के इस कृत्य को देख करके बाववली को बहुत दुखुआ कि देखो एक छोटी सी पोजन पुर नगरिया के चक्र में इसने हमें जान से मारने की क ऐसकी के टिला दिया सोचो पूरे च्हल रेक अरण यारो और मदेशन में देख्ण आसमें फीच चला है تत्या कर दोड़र्श की के इस महित पार ही in onay Imagine करने भर्त बाववली एक बर्स का योग लेकर के ध्यान में खड़े रहे एक बर्स का उन्होंने सीधा एक बर्स का योग धान कर लिया था कि एक बर्स तक हम नहीं हिलेंगे ऐसा है सर्पोंने तो एक बर्स का चर्पोंने उनके चरणों का आस्रह लेकर के बामी बना ली लताएं योगी राज के उपर चड़ गई टिडियों ने गोंसले बना लिये उनके बालों में एसी कठोड़ता तपश्या के बाद भी उन्हें केवल ग्यान नहीं हो पा रहा था एक दिन भरत ने जाकर बाहुवली को नमस्कार कर उनकी पूजा की तच्छण ही उनका विकल्प समाप्त हो गया और कुछी समय बाद उन्हें केवल ग्यान प्राप्त कर लिया देवों ने गंद कुटी की रचना की कुछ समय के बाद भगवान बाहुवली संपून कर्मों क ऐब्षर नष्ड करके मोख चले गए भरत चक्रवरती ने पूद्ण पूर में ब्हगवान बाहुवली की पासो धनूस प्रमार भते पासो धनूस प्रमार की प्रतिमा बनवाई थी विया प्रकार करनाठक प्रांत के स्रवनवेल फिर गुला में आती एक हजार बरक पूर उनके आचारित में राजा चामुन राये ने सस्तापन फुट उची अजस्यकारी मनों की प्रतिमा की पिजिष्ठा कराई जो गोम मटेस बावुबली के नाम से प्रसिद्ध है भरत चक्रवरती ने भी बाद में वैराग होने पर मुनी दिक्षा धान का समस्त कर्मों को नाश करके मोक्षे प्राप्त कर लिया था इस प्रकार से भरत भगवान बावुबली भगवान दोनों ने ही अपने अपने जीवन में करमों कुनाथ करके उत्तमगर्दी को प्रात्ति क्या है इस प्रकार से ये अपना पाठ पाठ भी पूरा हो गया